क्लच पेन के ज़रिए हम हल्के हल्के पेंसिल ड्राइंग को कर लेंगे। बहुत ही इजी ड्राइंग है और ये कंपोजिशन में अपने आप सुंदर है, ओनली लाइट एंड shadows के वजह से। architecture ड्राइंग बड़ा इम्पोर्टेंट है बहुत, और इसे ध्यानपूर्वक करना चाहिए और अच्छी तरह आपको ड्राइंग करना चाहिए। बहुत इजी है, सिर्फ लाइट को संभालना है।
और कुछ इस तरह से आपको painting देखने को मिलेगा एंड में। देखिए कितना खूबसूरत, अपने आप में खूबसूरत लाइट एंड shadows को जब आप मेंटेन करते हैं, बैकग्राउंड में बहुत सुंदर सा एक डार्कनेस और सामने पार्ट में। चलिए हम देखते हैं किस तरह से कंप्लीट किया जाता है। विवेक जी, जहाँ तक ये वेनिस का मैं कंफर्म नहीं बता सकता हूँ, बट मुझे इंटरनेट से मिला था, मैं डाउनलोड किया था। नेक्स्ट टाइम ज़रूर बताऊँगा ये कहाँ का है। हमें अच्छे कंपोजिशन का तलाश रहता है और फिर हम देखते नहीं वो कहाँ से है, आगे से देखेंगे ताकि आपको बता भी पाएँ। पेंसिल को आप इस तरह से पकड़ेंगे तो स्टार्टिंग में आपको ज़रूर दिक्कत आएगा, बट धीरे-धीरे आप इसके ऊपर कंट्रोल आ जाएगा और बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि ये पेंसिल आपके शोल्डर से घूमता है। इस तरह से आप जब पेंसिल पकड़ते हैं। एक सेकेंड, मैं कोशिश करता हूँ ये लोकेशन को निकालने की, क्योंकि काफ़ी लोगों <laughs> लोगों ने पूछने लगा। ओके, pinterest में जाके आपको इस तरह से architecture जब आप टाइप करेंगे दिखेगा आपको। ओके, मैं कोशिश करता हूँ नेट पे इसको निकालने के लिए कहाँ का है ये। हाय अनुरुद्ध, शॉर्टकट में नहीं होगा इस तरह से architecture ड्राइंग। आपको जितना हो सके ड्राइंग को आप कैप्चर कीजिए। सिर्फ एक लाइट एंड shadows जो पेंटिंग्स को इतना सुंदर बना देता है। ओके, ये जो कंपोजिशन है ये स्पेन का है और ये हाउस डुप्लेक्स इन कैडाकोइस। ओके, और ये स्पेन का है, स्पेन, स्पेन का एक समुंदर किनारे की एक व्यू है, बहुत सुंदर है, जो कि, जो कि मुझे जहाँ तक दिखाई दे रहा है। एक बीच है जो आपके कैडाक्विस है। ओके, अच्छा, स्टार्टिंग में हमें क्या करना होगा, वो जो लाइट को पकड़ने के लिए, लाइट को मेंटेन रखने के लिए हम येलो करके यूज़ करेंगे। आप चाहे तो वहाँ वाइट स्पेस भी छोड़ सकते जिस तरह से है, बट मैं थोड़ा सा warm colour यूज़ करूँगा, थोड़ा बैकग्राउंड कूल है तो जिससे मुझे लगता है और बेहतर दिखेगा, बेहतर लगेगा, इसलिए येलो कलर का यूज़ मैं करूँगा।
बहुत ज़्यादा हाईलाइट जहाँ पे था वहाँ पे मैं कोशिश कर रहा हूँ टिश्यू पेपर के ज़रिए सेव करने का। और यहाँ येलो का येलो करके साथ फ्रेंच अल्ट्रामरीन कोबाल्ट ब्लू जो मिक्स हो हो जाता है, इस तरह से एक सुंदर कलर इफेक्ट आ जाता है। बहुत इजी है, आसान है, आपको ड्राइंग को थोड़ा संभालना होगा, architecture ड्राइंग को करना होगा ठीक से। और नीचे जो मेरे ऑनलाइन क्लास के कुछ डिटेल्स है, डिटेल्स नहीं मेरा फ़ोन नंबर है, और आप चाहे तो कांटेक्ट कर सकते हैं ऑनलाइन क्लास के ज़रिए आपको, और बेहतर सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं। और आप मेरे चैनल पे अगर आए हो तो अगर आपको अच्छा लगे तो आप एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। और आप जब तक कमेंट नहीं करेंगे तब तक मुझे दिखता नहीं है, कमेंट करने से मुझे दिख जाता है कौन-कौन है। सभी को मैं तहे दिल से शुक्रिया और वेलकम करता हूँ। अपने अपना कीमती समय दिया और मैं अपना कोशिश कर रहा हूँ कि आपके सामने इस तरह से कंपोजिशन डे टू डे आपको दिखा पाऊँ।
French ultramarine, colour set ऐसा है विवेक जी, आप थोड़ा सा कलर व्हील को फॉलो कीजिए, आपके कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगा। जब आप लिमिटेड कलर यूज़ करेंगे, तीन या चार कलर के ज़रिए आप जब painting करेंगे, तब जो आपके कन्फ्यूज़न वो दूर हो जाएगा। और कलर कैसे इस्तेमाल करते हैं, क्या क्या यूज़ करना चाहिए, क्या गलती कर रहे हो, वो आपको बगैर सीखे आपको नहीं ऐसे बता के नहीं कर सकते। आपके क्या मिस्टेक, आपके painting को देखना होगा, आपके पेंटिंग्स को रिव्यू करना होगा। तो बेहतर है आप एक महीना कम से कम ज्वाइन करें क्लास। ओनली वन थाउजेंड में आपको आठ क्लास मिलेगा एक महीना तकरीबन। तो मुझे लगता है ये बेस्ट है आपके लिए। आप एक महीना से आपको बहुत कुछ डेवलप हो जाएगा और सब क्लियर हो जाएगा फंडामेंटल। आप मेरे painting देख रहे हो, मैं मुझे आपका painting देखना होगा, आपके painting को आपको समझाना होगा तो क्या मिस्टेक हो रहा है, क्या प्रॉब्लम आ रहा है, आपके painting को रिव्यू किया जाएगा।
मेरे YouTube के अंदर कम से कम 300 videos है, जिसके अंदर पूरा पैलेट रखा हुआ है, कलर रखा हुआ है, आप देख सकते हैं। बट देख के ऐसे आपको समझ में नहीं आएगा। जी नहीं विवेक जी, मैं कोलकाता से हूँ। जी ज़रूर विवेक जी, आप मेरा फ़ोन फ़ोन ना फ़ोन नंबर आपके शो हो रहा है स्क्रीन पे, तो आप वहाँ से नोट कर सकते हैं, मुझे व्हाट्सअप कर कांटेक्ट कर सकते हैं बाद में। तो मुझे लगता है अगर आपको सीखना है तो ये एक ज़रिया है, बस मेरे पास नहीं, आप किसी के पास सीखे, बट आपको सीखना होगा इसको। ऑनलाइन क्लास अच्छा है, मैं बताऊँ, ऑफलाइन से अच्छा है। जिसके सिस्टम में रिकॉर्डिंग सिस्टम है, ऑनलाइन क्लास जो रिकॉर्ड रहता है उनके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि आप बार बार देख सकते हैं, आप मिस कर गया तो आप दोबारा क्लास को देख सकते हैं, तो आपके लिए अच्छा है। और जिस क्लास के अंदर आपके painting का रिव्यू किया जाता है वो अच्छा है, क्योंकि आपके जो छोटे छोटे प्रॉब्लम को बताया जाता है वो क्लास अच्छा है। आप चाहे किसी कोई भी आर्टिस्ट को ज्वाइन कर सकते, कोई दिक्कत नहीं है आपको सीखने के लिए। अभी यहाँ पे बहुत मज़ा आएगा, क्योंकि देखिए पेंटिंग्स के अंदर इस तरह से एक बैकग्राउंड डार्क करने से आपके जो focal point है, आपके जो मेन सब्जेक्ट है उभर के आता है।
मैं तो बस आपको एक महीना रिकमेंड करूँगा, एक महीने क्लास ज्वाइन करो, फिर आपको आगे क्या करना आपको समझ में आएगा, आपको क्या इम्प्रूवमेंट हुआ आपको खुद समझ में आ जाएगा। और अभी तक जितने भी क्लासेस चला है वो भी आपको देखने को मिलेगा मेरे सिस्टम के अंदर। कभी भी dark colour आप एक बार में यूज़ ना करें, एक के जगह दो तीन बार यूज़ करें और पानी को ज़्यादा यूज़ करें डार्क करते समय भी। बहुत सुंदर सा नॉइस है मेरे बैकग्राउंड में। <laughs> एकदम विलेज फीलिंग है, पूरा विलेज है। तो आप कभी भी विजिट कर सकते हैं इस लॉकडाउन के बाद मेरे स्टूडियो पे, सभी के लिए वेलकम है। और फ्रेंड्स, आप लोगों को अगर ज़रा अच्छा लगता है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। लाइक करने से क्या होता है, और भी जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके तक सर्चिंग में जाता है, पहुंचता है। अगर हम एक पूरा वीडियो आपको शेयर कर सकते हैं, आप ज़रूर एक लाइक they सकते हैं।
रेफरेंस को अच्छी तरह देखना है, कलर स्केल को समझना है आपको। आप चाहे तो उस रेफरेंस को ब्लैक एंड वाइट में एडिट कीजिए, आपको कलर वैल्यू समझ में आ जाएगा, कितना डार्क है कितना लाइट है, कंपोजिशन कैसे सुंदर लगता है, क्या होता है उसके अंदर। बहुत सारे तमाम बात हम ऑनलाइन क्लास के अंदर डिटेल में बात करते हैं, समझाने की कोशिश करते हैं। और मुझे लगता है आपको सिर्फ लैंडस्केप करके या तो सिर्फ cityscape करके आ, आपको क्लियर नहीं होगा। इसके लिए आपको इसके लिए आपको सारे सब्जेक्ट को कवर करना चाहिए, सारे सब्जेक्ट को सीखना चाहिए। और आपको मैं दिखाता हूँ एंड में painting कैसा होगा, कैसा बनेगा। ये रहा, इस तरह से पेंटिंग्स बनेगा एंड में, क्योंकि ये कंप्लीट painting आपको दिखा रहा हूँ मैं बीच में पॉज करके। आप देख सकते हैं किस तरह से डार्क को मैंने भराया, बट एक बार में नहीं बढ़ाऊँगा ये डार्क जो स्केल है, स्टेप बाय स्टेप आपने देख सकते, देखना है आपने। यहाँ पे French ultramarine, scarlet lake, cobalt blue, turquoise, ये सारे तमाम कलर, इंडिगो, यही कलर यूज़ करते हैं। आप चाहे मॉप भी यूज़ कर सकते हैं, मॉप कलर।
ओके, जो क्लासेस जो होता है, एक वेडनेसडे को है रात को आठ बजे है, एक संडे को रात को आठ बजे है। वेडनेसडे को है आपको बेसिक क्लासेस चलता है और संडे को एडवांस क्लासेस चलते हैं। और इसके लिए आपको छः दिन पहले आपको टास्क दिया जाता है। अगला संडे को क्लास है तो आपको मंडे को टास्क दे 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 दिया जाता है और नेक्स्ट संडे तक आपके पास टाइम होता है कि उस सब्जेक्ट को आप पहले आप करके सबमिट करेंगे। जितना हो सके आप कोशिश करके सबमिट करते हैं। उसके बाद आपके painting में जो सारे तमाम पॉइंट मुझे नज़र आता है वो मैं डेमो के अंदर आपको कवर करता हूँ। उसके बाद क्लास के एंड में आपके पेंटिंग्स को, जैसे मेरे टैबलेट रखा है टैब बाएं ओर, उस टैब के अंदर आपके पेंटिंग्स को जूमिंग करके आपके जो जो छोटे छोटे पॉइंट है मैं आपको आप तक पहुंचाता हूं, आपके सुधारने की कोशिश करता हूं, आपके पॉइंटों को समझाता हूं क्या करना चाहिए और क्या हो गया गलती। इस तरह से क्लासेस चलता है। और ये प्राइवेट फेसबुक ग्रुप के अंदर क्लासेस चलता है जहां वीडियो सेव है। अभी तक जितने भी क्लास है वो भी आपको अवेलेबल हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। मेरा एम है आप एक महीने में क्या सीख पा रहे हो मुझसे, कितना सीख पा रहे हो। बेसिक्स जो क्लास है बिल्कुल बेसिक से आपको समझाया जाता है, ड्राइंग से शुरू करके कलर, watercolor को कैसे अप्लाई करना। बहुत सारे तमाम बेसिक हमारे पास स्टूडेंट्स है जो कुछ नहीं जानते थे, अभी एक दो महीने में उनके बहुत अच्छा हो गया। तो हर एक क्लास में आपको पेंसिल से शुरू करके बेसिक वाला खास करके हर एक कलर को आपको समझाया जाता है और एडवांस में भी समझाया जाता है। बट एडवांस में जो कंपोजिशन होता है थोड़ा सा हम कोशिश करते थोड़ा सा थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता कि आपको ज़्यादा सीखने को मिले। एडवांस का और बेसिक का यही अंतर है। तो देखिए इस तरह से जब हम डार्क करते रहेंगे तो ये painting इस तरह से निकलेगा धीरे धीरे।
रोशनी तभी होगा जब अंधेरा है, रोशनी की प्रभाव तभी दिखेगा जब बहुत ज़्यादा अंधेरा दिखता है, राइट। आप बाएं ओर रेफरेंस को आप देख सकते हैं, नीचे जो पार्ट है कितना अंधेरा है, कितना डार्क है, और जिसके कारण आपके ऊपर वाला जो लाइट एरिया है वो उभर के आएगा।
There are so many color, Aniruddha. You can see color uh, mauve, color turquoise, color French ultramarine, scarlet lake, indigo. आप रेफरेंस को अच्छी तरह देखने के बाद उससे मिलता जुलता आप कलर को बना के आप अप्लाई कर सकते हैं। शुरू शुरू में आप जैसे रेफरेंस है वैसे ही कलर करने की कोशिश कीजिए। धीरे धीरे आपको आप जब धीरे धीरे बहुत सारे पेंटिंग्स को देखेंगे, अच्छे अच्छे आर्टिस्ट के जब पेंटिंग्स को देखेंगे, तब आपको धीरे धीरे मालूम चलेगा कि वाइट स्पेस में कौन कौन सा कलर यूज़ करने से अच्छा लगता है, रोड जो रास्ता है रास्ता में क्या क्या कलर यूज़ करने से अच्छा लगता है, आसमान में किस तरह से कलर करने से अच्छा लगता है, येलो आकर का यूज़ कब कब कर सकते हैं और क्यों करते हैं, उससे क्या फ़र्क पड़ता है। इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। आप डेली प्रैक्टिस करें। हेलो मिठुन दादा, गुड मॉर्निंग।
डेप्थ, painting का डेप्थ भी बहुत इम्पोर्टेंट है। अभी इस डार्क पार्ट के अंदर भी हमने ये कोशिश कर रहे हैं उसके अंदर कुछ रास्ता होगा, कुछ पेड़ पौधा है, तो वो भी दिखाना है डेप्थ के अंदर भी, तभी आपको painting कंप्लीट होगा। आप अगर बिगनर्स है तो आप हर एक चीज़ को गौर से देखना होगा आपको। देखिए ये, ये जो डार्क है यही है हमारे लाइट को उभरने का काम करेगा। और आप देखेंगे हम जो बैकग्राउंड है उसको और कलर करेंगे। और painting करने के बाद मैं कोशिश करता हूँ आपको रॉ फाइल एकदम रॉ दिखाने के लिए, ताकि जिसके अंदर जो भी हरकत हो रहा है आपको दिखाई दे, जो भी कार्रवाई हो रहा है वो दिखाई दे। कई बार वीडियो एडिट होता है, टाइम लैप्स किया जाता है, तो उसके अंदर बहुत कुछ छुपाया जाता है और बहुत कुछ कट किया जाता है, जो कि आपको हो सके समझ में ना आए, बिगनर्स हो तो आप।
और कई दिनों से मुझे कुछ आर्टिस्ट जो बिगनर्स है वो बोल रहे थे कि सर इस तरह से पूरा वीडियो आप लोग अपलोड कीजिए। तो अगर हम अपलोड कर रहे हैं तो आप एक दो बार चला के उसको देखिएगा, आपको क्लियर समझ में आ जाएगा कैसे कैसे कलर को अप्लाई करना है, कहाँ धीरज रखना है, कहाँ स्पीड काम करना है। आपको वॉच करना है सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट के अंदर आपको स्टडी करना है, देखना है, समझना है। अगर आपको कोई रेफरेंस दिया जाता है, आप अगर उस पर काम करना चाहते हैं तो उसको भी काफ़ी समय से आप उसको वॉच कीजिए, देखिए, उसको थंबनेल बनाइए, उस फोटो अगर है तो आप ब्लैक एंड वाइट में एडिट कीजिए। जब ये सारे तमाम काम करेंगे और यहाँ देखिए इस तरह से painting कंप्लीट होगा लास्ट में। और यहाँ पे कुछ अभी भी जो लाइट एंड shadows का इफेक्ट है वो कंप्लीट किया जा रहा है। तो बहुत सारे पेंटिंग्स देखना चाहिए, बहुत आर्टिस्टों का painting आपको फॉलो करना चाहिए और बहुत सारे videos नहीं देखना चाहिए अलग-अलग आर्टिस्ट के। अगर YouTube पर है बहुत अलग-अलग आर्टिस्ट के जो कलर अलग है, सब्जेक्ट अलग है, बहुत सारे आप आर्टिस्ट को फॉलो करेंगे तो आपको हो सकता है कंफ्यूजन हो, आप अगर बिगनर्स है तो एक या दो आर्टिस्ट आप सिलेक्ट कीजिए जिनका आप वीडियो देखें।
चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे videos है जो अच्छे होते हैं वो आपके सर्चिंग में आते हैं। आपके जो अच्छे होते हैं वो YouTube, क्योंकि वो सारे सर्च करते हैं, देखते हैं, वो भी आपके पास भी सर्चिंग में आता है जब भी आप YouTube open करते हैं। तो हो सके आपके वो भी काम आए, क्योंकि आपको चैनल, आपके पास इतना समय नहीं है आप चैनल विज़िट करें और एक एक वीडियो देखें। बट अब अगर सब्सक्राइब करके रखते हैं तो आपको समय समय पे YouTube के सिस्टम आपको प्रोवाइड करता है अच्छे अच्छे videos को, आपके रोटेट वाइज आपके स्क्रीन पे लाता है जब आप YouTube वेब open करते हैं। और लाइक करने से क्या होता है, लाइक करने से आप जैसे देख रहे हो ऐसे तमाम हज़ारों आर्टिस्टों के पास पहुंच जाता है वीडियो, जो बिगनर्स है, जो सीखना चाहते हैं। तो लाइक करना मेरे लिए, चलिए मेरे लिए तो मुझे करे ना करे मुझे अपने चलेगा, बट आप अगर एक लाइक कर देते तो वो और किसी को देखने के लिए थोड़ा प्रमोट हो जाता है वीडियो। तो मैं रिकमेंड करूँगा, मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप ज़रूर ये काम ज़रूर करें कि और भी लोगों को देखने का मौका दे। शॉर्टकट में काम नहीं होता, आप देख सकते कितने देर से ये काम चल रहा है और बड़ा तसल्ली से काम चल रहा है। और मैं आपको जो भी रिकॉर्डिंग मैंने किया था रॉ फाइल आपको शेयर कर रहा हूँ। तीन रॉ फाइल बना था, तीन रॉ फाइल आपके एक के बाद एक आपको शो किया जा रहा है। इस तरह से अब हम बात करने से क्या है, वो काम जब हुआ तब काम का कंसंट्रेशन ठीक रहता है और बेहतर काम हो पाता है। क्योंकि अगर आपके साथ लाइव हम बात करते हैं थोड़ा सा जितना काम होना था उतना नहीं हो पाएगा शायद।
बहुत सुंदर कंपोजिशन है। आप चाहे तो मुझे पर्सनल मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको ये फ़ोटो आपके रेफरेंस आपको सेंड कर सकता हूँ। आप मेरे इंस्टाग्राम भी फॉलो कर सकते हैं, achintya hazra है, इंस्टाग्राम भी आपको मिल जाएगा वहाँ पे भी। कुछ बच्चों का क्लास भी है, किड्स दो ग्रुप है। अगर कोई बच्चा आपके अगर सीखना चाहते हैं तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। दो बैचेस है। और जिनको कुछ नहीं मालूम painting सीखना है, कितना भी उम्र है, उम्र हो गया, वो भी वो ज्वाइन कर सकते किड्स वाला। मेरे पास कुछ बड़े लोग हैं जो किड्स क्लास ज्वाइन किया है और उन्होंने अच्छा किया, स्टार्टिंग से सीखना चाहता है, एकदम स्टार्टिंग से सीख रहा है। हाय प्रतीक, हाँ, कोई बात नहीं, आप दोबारा देख लीजिएगा। वैसे ही कंपोजिशन बहुत सुंदर है और देखने से आपको बहुत सारे बातें यहाँ पे समझ में आ जाएगा। और किसी को ओरिजिनल फ़ोटो को अगर रेफरेंस चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सअप करके मांग सकते हैं। मेरा नंबर ऊपर दिया हुआ है, आ, कमेंट में भी और स्क्रीन पे भी चल रहा है नंबर।
देखिए जब नीचे वाला डार्क पार्ट में जो बिल्डिंग्स के, यहाँ पे भी कुछ खिड़कियाँ, कुछ कुछ लाइट रैंडमली मैंने छोड़ा था। तो अभी आपको समझ में आ रहा है वो जो रैंडमली कुछ छोड़ा था उससे भी एक इफेक्ट आता है। घर ऐसा नहीं घर के ऊपर छत है, कुछ खिड़कियाँ है, और भी तो कुछ होता है, जैसे खिड़की है, खिड़की का भी शेड होता है ऊपर वाला, है ना, कुछ भी हो सकता हो सकता है, पाइप वगैरह हो सकता है, पोल वगैरह, कुछ भी, वायर वगैरह, क्या क्या नहीं हो सकता है, कपड़ा भी लटक सकता है, है ना। तो वो रैंडमली हम कुछ स्पेस छोड़ा था जब dark colour कर रहे थे, आपने देखा होगा। तो ये छोटी छोटी तमाम बातें आपको नोट करना होगा, आपको समझना होगा, और आपको डिटेल में सीखना है तो क्लास ज्वाइन करना होगा। आप चाहे कोई भी आर्टिस्ट सिलेक्ट कीजिए, बट आपको आज अच्छा है, आज के डेट में हर एक अच्छे अच्छे आर्टिस्ट के patreon Account है, online classes है, जो कि आपसे क्लोज हो गया, घर बैठे कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। उतना ही सीखने को मिलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है ऑनलाइन क्लास के अंदर, उससे ज़्यादा सीखने को मिलता है। और जो जिनका सिस्टम में रिकॉर्डिंग सिस्टम है वो और अच्छा है। मैं बार बार कह रहा हूँ, जो जो सिस्टम में रिकॉर्डिंग है जिनके ऑनलाइन क्लास, वो ज़रूर अटेंड कीजिए। उससे क्या होगा, आप कभी भी उसको देख सकते हैं, आप मिस कर गया क्लास तो भी देख सकते हैं। और क्लास के अंदर आपके पेंटिंग्स को रिव्यू होना चाहिए। अगर कोई आर्टिस्ट भी देख रहे हैं, वो अपने अगर स्टूडेंट्स को सिखाता है, मैं उनको रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने स्टूडेंट्स के जो पेंटिंग सबमिट करते हैं उनको रिव्यू किया कीजिए, उनके पेंटिंग्स में प्रॉब्लम बता दीजिए। बहुत ज़रूरी है स्टूडेंट्स के जो प्रॉब्लम है वो बताना। वो आप आर्टिस्ट है, हम आर्टिस्ट है, हमारे पेंटिंग को देख के स्टूडेंट आते हैं, बट उसके बाद जब उसके पेंटिंग्स का प्रॉब्लम नहीं बता पाते हैं तो वो कुछ नहीं सीख पाएगा। तो बहुत ज़रूरी है कि अपने पेंटिंग को नहीं, उनके पेंटिंग में क्या एग्जैक्ट प्रॉब्लम है वो आप रिव्यू करके बताएं क्लास के एंड में। और इस तरह से होगा तो ऑनलाइन क्लास में भी ऑफलाइन से बेहतर आप सीख सकते हैं, स्टूडेंट आपके बेहतर सीख पाएगा।
और art जो है बहुत ज़्यादा थ्योरी की ज़रूरत नहीं है। ऐसा नहीं किताब पढ़ते रहो पढ़ते रहो, उससे कुछ नहीं होने वाला। आपको कुदरत से कनेक्ट होना होगा, आपको art से कनेक्ट होना होगा, आपको क्रिएटिविटी से कनेक्ट होना होगा। तो आप आपके painting, आपके जो काम है, आपको जो दिए गए टास्क है उस पर गौर भी करना है। और थोड़ा सा ट्वेंटी थर्टी परसेंट आपको नॉलेज होना चाहिए थ्योरी का, अदरवाइज़ कोई फ़ायदा नहीं है। आपको डिग्री कोई पूछ कोई नहीं पूछा जाता आपके डिग्री को, आपके painting को ज़रूर पूछा जाता है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। आप, आपको कोई नहीं पूछेगा आपका डिग्री क्या है, आपके पेंटिंग्स को पूछा जाएगा। कई बार हमने लोगों को देखा है, वो जब बात करते फ़ोन करते हो पहले अपनी डिग्री के बारे में बताते हैं। भाई मैंने पूछा नहीं, आपकी डिग्री पूछा नहीं है, मैं पूछा आपका painting, आपका painting मुझे दिखाओ। डिग्री होते हैं, ज़रूरी है आपके आगे जॉब के लिए, आपके लाइफ सेट के लिए। किसी कंपनी में आप जॉब करना है, किसी स्कूल में टीचर लगना है, तब ठीक है आपके डिग्री आपके काम आएगा। वहाँ painting नहीं पूछा जाता है, तो वो ध्यान रखना है। आपको आर्टिस्ट बनना है क्या डिग्री संभालना है। सचिन तेंदुलकर का एक मैंने ऐड देखा था, जिसके अंदर था वो, मुझे जहाँ तक लगता है टी वी एस विक्टर के ऊपर था वो ऐड, मुझे आज भी याद है। वो कहते हैं ड्राइविंग अच्छी तरह सीख लो, लाइसेंस आप ऑटोमेटिक बन जाएगा। वो लाइसेंस ही है। अगर आपको ड्राइविंग नहीं आता और आपने लाइसेंस ले लिया, उस ड्राइविंग का क्या करेंगे आप बाद में, वो तो एक्सीडेंट होना ही है। तो ज़रूरी क्या है, आपको ड्राइविंग सीखना है। ओके, ड्राइविंग आपने सीख लिया, आपके अंदर से आपको लाइसेंस है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप बैकग्राउंड को मैंने डार्क, पहली बार में मैं ये डार्क कलर्स दे सकता था, बट उससे क्या होगा, जो painting का सॉफ्टनेस वो ख़त्म हो जाएगा। तो layer by step by step आप कलर स्कूल को लगाना है पानी में, पानी ऐड करते हुए, ताकि डार्क भी हो और सॉफ्ट भी बना रहे।
तो कंटिन्यू मैं ये पीछे और नीचे का जो डार्क मैं किए जा रहा हूँ ताकि क्या आ, मेरे जो ये जो उजाला रोशनी है जो घर के ऊपर है वो दिखे। आप रेफरेंस को भी देखें तो वही सेम चीज़ है, ऊपर नीचे सब डार्क है, shadows है, बस घर जो है उसके ऊपर लाइट है। ये तब तक नहीं चमक रहा था जब तक बैकग्राउंड डार्क नहीं हुआ। आप चाहे तो मिनिमम वाइट कलर को लेकर के यहाँ थोड़ा बहुत पोल वायर वगैरह भी उसमें टचअप दे सकते हैं, या किसी कोना अगर आपका ढक गया कलर से तो आप उठा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। बट वो वाइट कलर उतना मज़ा नहीं आता जितना पेपर वाइट होता है, पेपर के जो ग्लोजी होता है, ग्लेज होते हैं। तो आप वाइट कलर के जगह आप पेपर को बचाने की कोशिश करें।
पानी में आप जब भी कलर करते हैं तो गीला कर लीजिए पूरा पानी में, जब वाटर बनाते हैं, पानी बनाते हैं। और यहाँ पे तकरीबन मेरा painting कंप्लीट हो जाता है। अभी आपको समझ में आएगा वो बैकग्राउंड, लोअर पार्ट ये जो डार्क है वो कितना इम्पोर्टेंट था। आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए कितना छोटी-छोटी बारीकी डिटेल्स है जो आपको देखना है, समझना है, कलर को करना है। Thank you friends, thanks for watching. और आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए चैनल, ताकि आपको इस तरह से डे टू डे आपको painting देखने को मिलेगा। और जब सब्सक्राइब करेंगे आपको टाइम से आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, और लाइक करेंगे दूसरे भाई तक पहुंच जाएगा, दूसरे बहन तक पहुंच जाएगा। और ये रहा मेरा कंप्लीट, ये फ़ोटो है। फ़ोटो और वीडियो में थोड़ा अंतर हो जाता है, उनमें कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा होता है फ़ोटो में। Thank you Aniruddha. और ये मेरा complete painting. Thank you, thanks for watching friends. मुझे उम्मीद है आपको अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। और आपको अगर फ़ोटो पेंटिंग्स रेफरेंस की फ़ोटो की ज़रूरत है तो आप मुझे व्हाट्सअप करें, तो मैं आपको तुरंत भेज दूंगा आपके ये जो रेफरेंस, और आप रेफरेंस आपके पास होंगे, रेफरेंस फ़ोटो और ये videos आपके पास है, आप काम कर सकते हैं। ठीक है, चलिए, thank you so.